हेलो एवरिवन तो कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे तो बहनो आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए दो इंप्रोटेंट खबर लेके आए हैं जो सभी आगनवारी सेविका बहनों को जानना बहुत ही जरूरी है जैसे कि पहली खबर ये है कि एक आगनवारी सेविका के साथ फ्रॉड हुआ है उनके खाते से जो है लगबग 31,000 रुपे किसी सातिर गीडों के लुटेरों ने उनके एकाउंट से फ्रॉड कर लिया है ये घटना किस प्रकार से हुई है कैसे आप लोगों को इस घटना के बाद सावधान रहना है ठीक है और दूसरी जो इंपोर्टेंट खबर है वो बिहार ICDS निदेसाले के तरब से आप सभी के लिए एक इंपोर्टेंट जो लेटर है वो भेजा गया है कि बिहार के जितने भी आगालवारी केंदर है जहाँ पर पुसाख खेतु जो DVT के माध्यम से बच्चों के लिए रासी भेजी जाती है उनका सत्यापन करने के संभन में यहाँ पर लेटर भेजा गया है देट यहाँ पर देख पाएंगे 4-10-2024 का यह इंपोर्टेंट लेटर है तो दोनों खबर के बारे में हम लोग बात करेंगे तो चलिए सबसे पहले हम पहली खबर की बढ़ते हैं आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा ठीक है किस परकार से सेविका के साथ फ्रोड हुआ है और कैसे आप लोगों को भी सवधान रहना है देखे यह जो खबर है वो बहिटा की है ठगी करने वाले सातिर गिरो हर रोज नए तरीके का इस्तेमाल करके लोगों को अपना निशाना बना रहे है सो मोर को ठगी के इस गिरोह ने एटीम कार्ड बदल कर एक आगनवारी सेविका के खाते से पलक जप्रकते ही 31,000 रुपए उड़ा लिए देखे यह जो गिरोह है वो एटीम कार्ड बदल कर किस परकार से आगनवारी सेविका के खाते से 31,000 रुपए उड़ा लिए संख्या जो है वो बरती जा रही है लगभग चार से पात संख्या हो गई है उन लोगों ने अपने साथ एक यूती को भी सामिल कर लिया है ताकि घटना का अंजाम देते वक्त किसी भी परकार की सक्की गुंजाईस ना रहे आंगनवारी सेविका का कहाना है कि जब वो एटीम पहुंची अपने पती के साथ पैसे निकालने के लिए तो वहाँ पर एटीम के पास एक यूती मौजूद थी पहले से ही जो काफी देर से एटीम में कुछ छेट चार कर रही थी उसके निकलने पर जब मेरे पती अंदर गए तो पाया की एटीम कार्ड स्वाइप नहीं हो प्रिदा आए और कुछ सेकेंड के बाद वहाँ पर मौजूद लरके अंदर आ गए और उन में से एक लरके ने उनके पती से कार्ड लेकर उनकी मदद करने के नाम पर अपरेट करना सुरू कर दिया और उनका एटीम जेवह वहाँ पे डालकर उनका पिन बदल लिया और कार को बदल कर उनके खराब होने की बात कर उन्हें बीदा कर दिया और पुलिस का कहाना है कि बैंक और ATM के CCTV के साथ ही आसपस के जितने भी CCTV कैमेरे हैं उनको खंगाले जा रहे हैं कि जल से जल उन ठोगों को गिराफतार कर लिया जाए तो इस परकार से जो ये इनका गिरो है वो काम कर रहा है तो आप लोगों को भी सतर्क रहना जरूरी है जब आप लोग ATM कार्ड में पैसा निका जाते हैं तो आपके पीछे-पीछे कोई सातिर जीरों का लर्का आपके साथ रहता है बाद में अकेला होने पर आप से पैसा वेगरा भी छीन सकता है तो आप लोगों को सवधान रहने की जरूरत है ठीक है चलिए अब हम आपको दूसरी ख़बर दिखाते हैं जो दूसरी आप लोगों के लिए भेजा गया है पोसाग रासी के लिए यहां पर देखिए विसाय लिखा गया है पोसाग योजना अंतरगत आंगनवारी केंद्रों पर तीन वर्स से छे वर्स के पंजिकरित बच्चों की वांशित सुचनाओं का सत्यापन करने के समद्द में यानि कि ये जो लेटर भेजा गया है जो आपके पोसंट रेकरेप में तीन से छे वर्स के पंजिकरित बच्चे हैं जिसमें की कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो आपके आगनवारी केंद्रों पर तीन वर्स से छे वर्स के पंजिकरित बच्चों का पोसाग रासी यूजना का लाव देने है तू पोशन ट्रेकर एप में परविष्टी किये गए डाटा को महिलब परविक्षिका के अस्तर से सत्यापन कराते हुए छेतर के बाहर जा चुके लाभू को जैसे कि तूरूटी पून डाटा को पोशन ट्रेकर एप से हटवाना था लेकिन अध्यतन परतिवेदन और परप्त है जैसे कि इसके पहले भी लेटर भेजा गया था आप लोगों को कि जो आपके पोशन ट्रेकर एप में बच्चे रजिस्टर हैं जो बच्चे आगनवारी केंदर नहीं आ रहे हैं किसी दूसरी स्कूल में जा रहे हैं या ऐसे बच्चे जो गलती से वहाँ पर रजिस्टर हो गए हैं ऐसे बच्चों का वहाँ से पोशन ट्रेकर एप में से डिलेट करवाना था लेकिन वो अभी तक काम नहीं हुआ है इसकी जो जीमवारी है महिला परविक्षिका को दी गई है ठीक है अतहप पुना अनुरोध है कि पोसाक योजना अंतरगत तीन वर्स से छे वर्स के आगनवारी केंदरों पर पंजिकरित बच्चों की वानशित सुसनाओं का सत्यापन कर एक सब्ता के अंदर परतिवेदन देना सुनिशित करें ताकि आगे की करवाई की जा सके इस परकार से आप लोगों के लिए जो है कि आई सीडिय से लेटर भेजा गया है कि पोसंट रेकर एप पर ये जो काम है आप लोगों को एक सब्ता के अंदर कर लेना है ताकि आगे जो है इसका करवाई करके जो बच् चैनल को सब्सक्राइब करके अन्य आंगन बारी बहानों तक शेयर भी कर दिजिएगा तो मिलते हैं फिर किसी नए टपिक नई जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियों में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद